अभी कुछ देर पहले हमने आपको एक केस बताया था जहां sarswati puja के नाम पर बच्चे बार बालाओं को बुलाकर उनसे ठुमके लगवा रहे थे। उसे सुनकर आप चौंक गए होंगे, पर इससे भी ज्यादा हद किया है बच्चों ने। जिन बच्चों को पढ़ना लिखना चाहिए वो सब गोलियों से खेल रहे हैं। बच्चों ने खिलौनों से खेलना छोड़ दिया है, लेकिन अब खिलौनों के बजाय बच्चे बंदूक से खेलना पसंद कर रहे हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Janta Junction में और मैं हूं आपके साथ srishti shrivastva. एक वीडियो वायरल हो रहा था जहां बार बालाएं ठुमके लगा रही थी बच्चों के साथ, और अब एक और वीडियो वायरल हो रहा है जहां बच्चे बंदूक लेकर ठुमके लगा रहे हैं। बिहार के समस्तीपुर का एक वीडियो वायरल हो रहा है बहुत तेजी से, जिसमें एक बच्चा हाथ में बंदूक लेकर डांस कर रहा है विसर्जन में। ये मामला जिले के ताजपुर थाना क्षेत्र का है। दरअसल मामला कुछ यूं था कि बच्चों ने sarswati puja के लिए पंडाल लगाया था और उसका विसर्जन करने बच्चे गए थे। बच्चे काफी धूमधाम से विसर्जन कर रहे थे। सबके चेहरे पर अबीर लगा हुआ था, सब झूमते हुए नजर आ रहे थे और इन सब बच्चों में से एक लड़के के हाथ में तमंचा था जिसे वो खुलेआम हवा में लहरा रहा था और वहां पर काफी बच्चे भी मौजूद थे जो उसी दौरान भोजपुरी गाने पर डांस भी कर रहे थे। जब ये सब हो रहा था तो किसी ने इस पूरे कांड का वीडियो बना लिया था, जिसके बाद ये वीडियो बहुत तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा था। वायरल वीडियो में ये पता चला कि ये मामला मोरवा प्रखंड के गुडियारी गांव का है। अब बात बिहार में तमंचा हवा में लहराने की कर रहे हैं तो एक और खबर आया है कुछ ऐसा ही। बिहार के पूर्णिया में एक शादी समारोह में गोली चली जिससे एक युवक की मौत हो गई और एक युवक घायल हो गया। ये मामला शहर के सहायक खजांची थाना क्षेत्र के चेतरवानी रोड का है। मृतक युवक का नाम राजकुमार सिंह है। राजकुमार एक शादी समारोह के बारात में शामिल होने आए थे, जहां पर अचानक से किसी अज्ञात व्यक्ति ने गोली चला दी जो कि राजकुमार को लग गई, जिससे वो बुरी तरीके से घायल हो गए। लोगों ने अस्पताल ले जाने का सोचा, लेकिन उससे पहले ही राजकुमार ने दम तोड़ दिया। एक युवक इसमें घायल भी हुआ जिसका नाम अविनाश सिंह बताया जा रहा है। उसको सर में चोट लगी थी। मृतक राजकुमार के मित्र ने पूरी बात बताई पुलिस को। उसने बताया कि गोली चलने के पहले उसके साथ मारपीट की गई थी और उन लोगों ने मारपीट किया था जिसे वो जानता भी नहीं था। ये भी माना जा रहा है कि जमीनी विवाद के चलते शायद राजकुमार को मारा गया है और उसे हर्ष फायरिंग का रूप दे दिया गया है, क्योंकि मृतक राजकुमार जमीन रजिस्टर करने पूर्णिया पहुंचे थे। स्थानीय लोगों का आरोप है कि पुलिस को सूचना दी गई थी, फिर भी वो घटनास्थल पर नहीं पहुंचे। उनका ये भी कहना है कि पुलिस कभी पेट्रोलिंग करने रात में नहीं आती, जिसके कारण अपराधी की हिम्मत और बढ़ गई है। बात सही बोली है स्थानीय लोगों ने, क्योंकि पुलिस ढीली पड़ गई है, जिससे अपराधियों का हौसला और बुलंद हो गया है। और बात अगर दूसरे केस की करें तो जिस उम्र में बच्चे को पढ़ना चाहिए वो तमंचा लेकर घूम रहे हैं। उन्हें डर भी नहीं है कि वो तमंचा खेलने की चीज नहीं है। अगर गलती से भी गोली चल गई तो किसी को लग गई तो बहुत बवाल हो सकता है और शायद बच्चे का भविष्य भी खराब हो सकता है। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए Janta Junction. हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहें तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।